रोमांचक मुकाबले में टीम इंडिया च्छा विकेट से जीती मनीश पांडे बने जीत के नायक पांडे ने 81 गेंदो में नाबाद 104 रन बनाए रोहित शर्मा ने 99 रन बनाए भारत की सीरीज में यह पहली जीत है आपको बता दे की पहले ऑस्ट्रेलिया की टीम आगे चल रही थी और भारतिया टीम लगा तारहार का सामना कर रही थी तीसरा मैच भारत के हाथ से निकला दूसरा पहला और चौथा मैच भी भारत के हाथ से निकला चौथा मैच जब भारतिये टीम खेलने के लिए उत्री थी चेस करने के लिए टारगेट उत्री थी लेकिन उस वक्त ऐसा लगा था कि वानो टीम इंडिया के हाथ में ये जीत है और टीम इंडिया जीत जाएगी लेकिन चौथा मैच हाथ से निकला लेकिन आज जब भारतिय बलेबाजों ने प्रदर्शन करना शुरू किया तो उससे शुरुआत से ही लग गया था कि भारतिय टीम आज मजबूती से मैदान पर उत्री है और जीत के इरादे से मैदान पर उत्री है जिसे टीम इंडिया ने सावित कर दिया टीम इंडिया ने सिद्नी में हुए सीरीज के आखरी मैच में उस्टेलिया को शेयर विकेट से हरा दिया टीम इंडिया के लिए मनीश पांडे ने अपना पहला शतक लगाया जबकि रोहित शर्मा ने 99 और शिकर धबन ने 78 रनों की पारिया खेली मनीश को उनके शतक के लिए मैन आफ दा मैच जबकि सीरीज में 400 से ज़्यादा रन बनाने वाले रोहित शर्मा को मैन आफ दा सीरीज चुना गया पहले बैटिंग करते हुए उस्टेलिया ने साथ विकेट के नुकसान पर 330 रन बनाये थे भारत के लिए इस मैच से डिब्यू करने वाले जस्पीत बुंगरा ने अच्छी केंदवाजी करते हुए 10 ओवरों में 40 रंदे का दो विकेट हासिल किये